हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे chapter 6 की, और ये होगा आपका दहन और ज्वाला यानी कि कंबशन एंड फ्लेम। और अभी तक हम इसके पाँच चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द अब मैं इसको फिनिश करूँ। देखिए, दहन या कंबशन क्या होता है? एक पूरा केमिकल प्रोसेस होता है जिसमें पदार्थ ऑक्सीजन से अपक्रिया करके ऊष्मा देता है। ठीक है, क्या करता है? पदार्थ ऑक्सीजन से अपक्रिया करके ऊष्मा देता है। और अगर आप बिना ऑक्सीजन के कंबशन पॉसिबल नहीं है, अगर ऑक्सीजन वहाँ पे नहीं है तो वहाँ पे आग भी नहीं लग सकती है, सीधी सी बात है। ठीक है, और जिस पदार्थ का दहन होता है उसको बोलते हैं दाह। ठीक है, और इसको इंग्लिश में बोलेंगे कंबस्टिबल। ठीक है, और इसको फ्यूल भी कहते हैं। ठीक है, जिसमें आग लगती है उसको हम फ्यूल भी कहते हैं। जैसे आपका जो ईंधन है वो ठोस भी हो सकता है, द्रव भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। जैसे आपका कोयला हो गया, आपकी लिक्विड पेट्रोलियम गैस हो गई, और आपका पेट्रोल डीजल हो गया, ये सारे आपके ईंधन होंगे, फ्यूल्स इनको हम कहते हैं। ठीक है, और दहन के समय ज्वाला के रूप में आ, आ, मतलब ज्वाला के रूप में या फिर एक लौ के रूप में प्रकाश भी उत्पन्न होता है, ऊष्मा उत्पन्न होती है, साथ साथ प्रकाश भी उत्पन्न होता है। ठीक है, तो जैसे आपका अभी जो हमने पिछले चैप्टर्स में पढ़ा, जैसे मैग्नीशियम को जलाते हैं तो वो मैग्नीशियम क्या हो जाएगा आपका, एक दाह्य पदार्थ हो जाएगा। ठीक है, ऐसी कास्ट कोयला भी होता है, वो भी आपका क्या होता है, दाह्य पदार्थ होता है। ठीक है, ऐसे ही जो आपका सूर्य होता है, सूर्य में भी जो ऊष्मा और प्रकाश आता है वो नाभिकीय अपक्रियाओं के द्वारा आता है। नाभिकीय संलयन जिसको हम बोलते हैं, उसके कारण इसमें आती है हीलियम हीलियम मिलके इस तरीके की प्रोसेस होती है पूरी। ठीक है, तो इसमें हम आगे बात करेंगे। अब देखिए, अगर किसी व्यक्ति के कपड़ों में आग लग जाती है, कोई व्यक्ति आग लगा लेता है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसको कंबल से ढकते हैं। हमें कभी जनरली किसी को आग लगती है तो हम सबसे पहले हाथों से बुझाने की कोशिश करते हैं, हाथ से और उसको हवा देते हैं, ठीक है, कि वो बुझ जाए, लेकिन उस हवा से बुझता नहीं, उस हवा से और वो आग पकड़ लेता है। इसलिए हमेशा किसी व्यक्ति को अगर आग लग जाती है तो उसको कंबल में लपेटने की कोशिश करनी चाहिए। इससे क्या होता है कि उसको कंबल में लपेटते ही ऑक्सीजन की कमी आ जाती है, उस तो वो आपकी जो आग लगी होती है वो धीरे धीरे खत्म हो जाती है, बहुत जल्द ही खत्म हो जाती है इससे। ठीक है, और एक टेम्परेचर, वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है उसको उसका ज्वलन ताप कहते हैं। ठीक है ना, ज्वलन ताप मतलब होता है आपका इग्निशन टेम्परेचर, मतलब एक मिनिमम टेम्परेचर होता है, एक लोएस्ट टेम्परेचर होता है जिस पर कोई भी सब्सटेंस आग पकड़ लेता है, उसको कहते हैं उसका इग्निशन टेम्परेचर या ज्वलन ताप। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हम एक चीज़ आपको बता रहे हैं कि जैसे मान लीजिए कि एक कागज़ है आपके पास, दो कागज़ के एक जैसे टुकड़े लिए हमने और उसमें एक को मैंने पानी में डुबो दिया, एक को मैंने पानी में नहीं डुबोया। अब आप दोनों को जलाओगे तो दोनों में से कौन पहले जलेगा? वो जलेगा जिसमें, जिसको हमने पानी में नहीं डुबोया था। क्यों? क्योंकि उसका जो ज्वलन ताप है, जिसको हमने पानी में डुबोया था, उसका जो ज्वलन ताप है, अब वो कम हो जाता है। ठीक है? तो ज्वलन ताप उसका कम होने के कारण वो जल्दी आग नहीं पकड़ता है। ठीक है? इसलिए कि कोई भी पदार्थ तब तक आग नहीं पकड़ सकता या नहीं जल सकता जब तक कि उसका ताप उसके ज्वलन ताप से कम रहता है। ज्वलन ताप से टेम्परेचर जैसे ही ज़्यादा होता है, आपका वो सब्सटेंस जो होगा वो आग पकड़ लेगा। जैसे अगर हम पानी में डुबोए वाले कागज़ की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले तो वो उसका जो पानी है, वो पानी वेपोराइज करेगी आग, ठीक है? उसके बाद फिर वो जलेगा, क्योंकि वो उसके ज्वलन ताप के बराबर सबसे पहले उसको करेगा, ठीक है? तो ये एक सिंपल सी बात है। अच्छा जैसे आपका होता है कि जो आप खाना बनाने वाला जो तेल होता है, वो कभी कभी आग पकड़ लेता है। ठीक है? और जो तलने वाला बर्तन होता है, लंबे समय तक जलते हुए स्टोव पर रखा रहता है तो उससे क्या होता है? तो आपने जो डेली यूज़ में ये सारी चीज़ें देखी होंगी, ठीक है? तो सीधी सी बात है कि कोई भी पदार्थ तब तक आग नहीं पकड़ेगा जब तक कि उसका ताप उसके ज्वलन ताप से कम होता है। मतलब सबसे पहले इग्निशन टेम्परेचर आएगा, इग्निशन टेम्परेचर आने के बाद ही वो उसमें आग पकड़ता है, ठीक है? सिंपल सी बात है। इसलिए जनरली कई बार दे, देखा होगा आपने लकड़ी में आग लगाते हैं तो उसके ऊपर हम थोड़ा सा मिट्टी का तेल डालते हैं फिर मिट्टी के तेल में हम आग लगाते हैं क्योंकि जो मिट्टी का तेल होता है उसका ज्वलन ताप कम होता है, ठीक है? इसलिए उसको हम आ, मिट्टी के तेल में डुबोते हैं सबसे पहले, फिर उसमें हम आग लगाते हैं। देखिए अब यहाँ पे हम बात करते हैं माचिस की। देखिए ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है आपसे एग्ज़ाम में कि माचिस का करीब पाँच हज़ार साल पहले प्राचीन मिस्र में उपयोग हुआ था सबसे पहले। तो इसमें वो क्या करते थे, जो गंधक होता है उसमें चीड़ की लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े डुबाते थे और उसका उपयोग करते थे वो माचिस की तरह, ठीक है। और चीड़ होता है आपका पाइन बोर्ड, ठीक है ना, पाइन बोर्ड इंग्लिश में बोलते हैं चीड़ को पाइन बोर्ड, ठीक है। और आ, इसमें क्या होता था, चलिए खैर इसकी बात तो यहाँ ही खत्म करते हैं हम, लेकिन आजकल जो माचिस हम यूज करते हैं उसका भी करीब 200 साल पहले आ, बनाया गया था। उसमें क्या करते थे, जो एंटीमनी ट्राइसल्फाइड होता है, पोटेशियम क्लोरेट होता है और सफेद फास्फोरस होता है, इन तीनों का जो मिश्रण होता है वो कुछ गोंद और स्टार्च के साथ मिला देते हैं। वो एक लकड़ी जैसे कि आपने माचिस की तीली देखी होगी, ठीक है, इस तरीके से बनी होती है। तो इसमें क्या क्या है आपका, इसमें है आपका antimony tri antimony trisulphide, potassium chlorate और व्हाइट फास्फोरस, ये होता था उसमें, ये तीन चीजें। इसके अलावा अब इसको चिपकाना भी है इसमें, तो हम स्टार्च और कुछ गोंद इसमें मिलाते थे। फिर हम ये क्या करते थे, जो माचिस होती है वो आपने देखा होगा इस तरीके से इस पे माचिस पे जब हम उसको रगड़ते हैं तो फ्रिक्शन के कारण उसमें क्या होता था, हीट प्रोड्यूस होती थी। और वो हीट जो होती थी, जो कि फास्फोरस थोड़ा सा रिएक्टिव मटेरियल है, जल्दी रिएक्ट करता है, ठीक है, तो जैसे ही उसको खुरदरी सतह से रगड़ते थे तो घर्षण की जो ऊष्मा होती थी, फ्रिक्शन की जो हीट होती थी, उसके कारण श्वेत फास्फोरस जल उठता था, ठीक है? और इस पर, इस प्रकार से आपकी माचिस की तीली का दहन प्रारंभ हो जाता था। लेकिन जो श्वेत फास्फोरस है, वो थोड़ा सा जो उद्योगों में काम करते हैं लोग, उनके लिए या माचिस का उपयोग करने वालों के लिए थोड़ा सा ये हानिकारक होता था। इसलिए आजकल निरापद का मतलब होता है सेफ्टी, ठीक है? ये बड़ा अजीब शब्द है, सेफ्टी मैचेस बोलते हैं इनको। अब <clears throat> इसमें क्या हो गया आजकल? आजकल की जो माचिस आती हैं उनमें केवल एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट, इन दोनों चीजों को लेते हैं। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट, इन दोनों को लेते हैं। और जो रगड़ने वाली सतह होती है, मतलब ये वाली सतह होती है, उसमें जो कांच होता है उसका चूर्ण यूज करते हैं जनरली, ठीक है? और थोड़ा सा लाल फास्फोरस उसमें लगा देते हैं जो कम खतरनाक होता है सफेद फास्फोरस से, ठीक है? फिर क्या होता है कि जब माचिस की तीली को खुरदरी सतह पर रगड़ते हैं तो जो लाल फास्फोरस होता है वो सफेद फास्फोरस में कन्वर्ट हो जाता है और उससे हीट आने लगती है, ठीक है? और ये जो श्वेत फास्फोरस होता है ये पोटेशियम क्लोरेट के साथ तुरंत अपक्रिया करके पर्याप्त ऊष्मा उत्पन्न कर देता है और एंटीमनी ट्राइसल्फाइड जो होता है उसका दहन उससे प्रारंभ हो जाता है। ये पूरी आजकल की जो माचिस होती है उसका उपयोग, उसका होता है कि ये कैसे चलता है, ठीक है? और जो पदार्थ होते हैं जिनका ज्वलन ताप बहुत कम होता है और जो ज्वाला के साथ सरलतापूर्वक आग पकड़ लेते हैं उनको बोलते हैं ज्वलनशील पदार्थ, ठीक है? ज्वलनशील पदार्थ इनको बोलते हैं। और ज्वल ज्वलनशील पदार्थ जैसे आ, आपने देखे होंगे कि आ, पेट्रोल हो गया आपका, अल्कोहल हो गया, ये आपका एलपीजी हो गया, ये सारे आपके ज्वलनशील पदार्थ कहलाएँगे। ज्वलनशील पदार्थ जो होते हैं इनको बोलते हैं इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस, इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस जिनका ज्वलन ताप बहुत कम होता है और जल्दी आग पकड़ लेते हैं, ठीक है? जैसे इसमें आपका पेट्रोल, पेट्रोल के साथ तो ये रहता है कि पेट्रोल के तो आसपास पेट्रोल पंप पे जैसे आपने देखा होगा मोबाइल के सिग्नल तक, मोबाइल तक अपने आप को बंद करके रखना चाहिए वहाँ पे, ठीक है? आग तो बहुत दूर की बात है। ऐसे सेम अल्कोहल, ऐसे सेम एलपीजी का रहता है। एलपीजी घर में फैल जाती है, शॉर्ट सर्किट तक से आग लग सकती है पूरे घर में, ठीक है? तो ये बहुत ज्यादा इनका जो इग्निशन टेम्परेचर होता है वो बहुत ज्यादा कम होता है, ठीक है? अच्छा, एक चीज और है, आपने देखा होगा आग लग जाती है तो उसको बुझाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? पानी का उपयोग करते हैं, क्योंकि ये जो ज्वलनशील पदार्थ होते हैं उनको ठंडा करते हैं, जिससे उनका जो तापमान होता है वो उनके ज्वलन ताप से कम हो जाता है, ठीक है? अब जैसे कई बार क्या होता है, पेट्रोल के कारण अगर कहीं पे आग लगी हुई है तो वहाँ उसको हम पानी से नहीं बुझाना चाहिए, क्योंकि क्या होता है, पानी भारी होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे पेट्रोल बहा हुआ है, ठीक है, आप इसमें आग लग रही है, ठीक है, अब आपने उसमें पानी डाला तो पानी डालने से क्या होता है, पानी जाके नीचे बैठ जाता है, पेट्रोल ऊपर ही रहता है, लेकिन आग उसमें कंटिन्यू लगी रहती है, ठीक है? तो कभी भी पेट्रोल से जो आग लगती है उस पर पानी नहीं डालना चाहिए, कोई भी ऑयल, ठीक है ना, क्योंकि ऑयल हल्का होता है इसलिए वो पानी की सतह के ऊपर आ जाता है।
ठीक है तो जो जल होता है, जल ज्वलनशील पदार्थों को क्या करता है, ठंडा करता है। ठीक है, ऐसे ही जो आपका क्या होता है जलवाष्प होती है, वो ज्वलनशील पदार्थ को घेरता है, जिससे वायु की आपूर्ति से बंद हो जाती है और आग बुझ जाती है। ठीक है, ये उसका रीजन होता है। ठीक है, अब देखिए, आग को अगर आपको उत्पन्न करना है तो तीन चीजों की आवश्यकता होती है। एक सबसे आवश्यकता ईंधन की होगी, दूसरी आवश्यकता होती है वायु की, जो आपको ऑक्सीजन प्रोवाइड कराती है। मेन है आपका वायु नहीं, मेन है आपका ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के कारण ही आग लगती है। और तीसरा होता है आपका हीट। हीट मतलब कि ईंधन का जो तापमान है उसको ज्वलन ताप से अधिक करने के लिए, जब तक ज्वलन ताप अचीव नहीं होगा तब तक आप उससे नहीं कर पाओगे। आप लकड़ी में आग लगाओगे, अगर एक मोटी सी लकड़ी है तो उसमें अगर आप लगाओगे तो काफी देर तक आपको एक मोमबत्ती से बहुत देर तक उसको जलाना होगा या कुछ भी करना होगा। लेकिन अगर इसमें आप मिट्टी का तेल डाल दोगे थोड़ा सा या पेट्रोल डाल दोगे, फिर इसमें आग लगाओगे तो ऑटोमेटिक उसमें बहुत जल्दी आग लग जाती है, क्योंकि पेट्रोल का जो इग्निशन टेम्परेचर होता है वो कम होता है। ठीक है, अच्छा, इनमें से जैसे आपका ईंधन है या वायु है या ऊष्मा है, इन तीन में से अगर हम कोई एक चीज को कम कर देते हैं तो आग बुझ भी सकती है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए कि आ, मेन जो करा जाता है उसमें क्या करते हैं कि आग बुझाने वाला जो कार्य होता है उसमें वायु का प्रभाव का, प्रवाह काटते हैं या ईंधन का तापमान कम करना होता है, या फिर ये दोनों करने होते हैं। ठीक है, लेकिन अगर जैसे मान लीजिए कि जैसे आपका फ्यूल है तो फ्यूल को अब जैसे पेट्रोल में आग लगी है तो आप फ्यूल को कम कैसे कर सकते हो, उसको केवल रोक के कम कर सकते हो, लेकिन जो फैला हुआ है वो तो उसमें तो आग लगी ही लगी होगी। ठीक है, ऐसी आपकी किसी बिल्डिंग में अगर आग लग जाती है तो पूरा का पूरा बिल्डिंग ही एज अ फ्यूल है, तो इसको हम केवल वायु की आपूर्ति से ही बुझा सकते हैं। ठीक है, इसमें हम भवन को नहीं हटा सकते, फ्यूल को नहीं हटा सकते हैं। ठीक है, ये चीज इंपॉर्टेंट है। अब देखिए जो फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं उसमें जो वाटर वाला है वो सबसे प्रचलित होता है। ठीक है, लेकिन जल केवल तभी कार्य कर पाता है जब लकड़ी या कागज जैसी वस्तुओं में आग लगी होती है। यदि विद्युत उपकरणों में आग लगी है तो जल विद्युत का चालन कर सकता है। वहाँ पर पानी डालोगे तो पूरे हर जगह शॉर्ट सर्किट होगा, हर जगह करंट फैल जाएगा। ठीक है, ऐसे ही आपका तेल और पेट्रोल में लगी हुई आग बुझाने के लिए भी जल का उपयोग उचित नहीं होता है। ठीक है, सिंपल सी बात है, इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। जल तेल से भारी होता है, तेल के नीचे चला जाता है और तेल ऊपर जलता रहता है। ऐसे आपके जो विद्युत उपकरण और पेट्रोल जैसे ज्वलनशील पदार्थों में आग लगा, आग के लिए कार्बन डाइऑक्साइड सबसे अच्छा अग्निशामक या एक्सटिंग्विशर होता है। ठीक है, ये बिल्कुल आप नोट कर लो। आपने कई बिल्डिंग्स में देखा होगा ये इस तरीके से लगा होता है, आप सिनेमा हॉल में गए हो गया, कई बिल्डिंग्स में गए होंगे, ये फायर एक्सटिंग्विशर ही होता है, आग बुझाने के लिए इसका उपयोग किया, किया जाता है। इसमें क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है ऑक्सीजन से भारी होती है, इसलिए आग को एक कंबल की तरह ही लपेट लेती है, इसलिए वहाँ पे बहुत सारी कार्बन डाइऑक्साइड होती है, इसको कंप्रेस करके उसमें भरा जाता है और जैसे ही आप इसको खोलते हो तो कार्बन डाइऑक्साइड उसमें से बहुत सारी इकट्ठी निकलती है और ये जहाँ पे भी आग लगी होती है वहाँ पे जैसे ही आप इसको छोड़ते हो तो ऑक्सीजन की आपूर्ति को ये बंद कर देती है। ठीक है, ये सबसे अच्छी इसकी चीज होती है, इसलिए सबसे बेस्ट जो एक्सटिंग्विशर होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड ही होता है। ठीक है, और इससे क्या होता है, ईंधन और ऑक्सीजन के बीच में संपर्क टूट जाता है और आग पर नियंत्रण हो जाता है। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड का अतिरिक्त लाभ यह है कि ये सामान्यतः विद्युत उपकरणों को कोई हानि भी नहीं पहुंचाता है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड की आपूर्ति कहाँ से मिलती है, तो मैंने आपको बता दिया, हायर प्रेशर पे द्रव के रूप में इसको सिलेंडरों में हम भर लेते हैं, जैसा कि हमने आपको अभी दिखाया था सिलेंडर, ठीक है। ऐसे ही आपकी जो एलपीजी होती है ये भी आपके सिलेंडरों में लिक्विड के फॉर्म में भरी रहती है, ठीक है। और सिलेंडर से छोड़ने, छोड़ते हैं जैसे ही तो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत फैलती है और ठंडी हो जाती है, ठीक है। और न केवल आग को चारों ओर से घेर लेती है बल्कि ईंधन के तापमान को भी नीचे ले आती है, इसलिए अति उत्तम अग्निशामक होता है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त करने का दूसरा तरीका भी है कि जो आपका सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, जिसको हम बेकिंग सोडा भी बोलते हैं, या पोटेशियम बाइकार्बोनेट, इनके रसायनों के पाउडर का भारी मात्रा में भी छिड़काव करने से अपने को कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, क्योंकि ये आग के निकट इन पदार्थों से बहुत सी कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है और आग को ये बुझा देती है। तो जनरली इन सब चीजों का अपने को उपयोग करना चाहिए। बेकिंग सोडा जो होता है घर में किचन में पाया जाता है, ऐसे ही आपका पोटेशियम बाइकार्बोनेट होता है, तो ये दोनों भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपसे एग्जाम में इस तरीके से पूछ सकते हैं कि इनमें से किसका उपयोग फायर एक्सटिंग्विशर के रूप में किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। तो एक ऑप्शन जैसे आपका CO2 हो जाएगा कि किया जा सकता है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन उसमें हो जाएगा आपका सोडियम बाइकार्बोनेट, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा आपको पोटेशियम बाइकार्बोनेट, और चौथा ऑप्शन हो जाएगा कि ऑल ऑफ these. तो इसमें आपको सारे के सारे ऑल ऑफ these लगाने पड़ेंगे क्योंकि सबका उपयोग अपन उसमें कर सकते हैं। लेकिन बेस्ट कौन सा है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट और पोटेशियम बाइकार्बोनेट क्यों ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से भी तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, ये होता है। अब देखिए जो आपका जैसे कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो कमरे के तापमान पर वायु में जल उठते हैं, ठीक है। और इस प्रकार का दहन जिसमें पदार्थ बिना किसी प्रत्यक्ष कारण के अचानक लपटों के साथ जल उठता है, उसको कहते हैं हम स्वतः दहन, ठीक है। ये होता है आपका स्वतः दहन। अच्छा, और जैसे आपने देखा होगा कि जो कोयलों की खाने होती हैं उनमें कोयले की धूल के जो कण होते हैं वो स्वतः दहन से कई बार खतरनाक अग्निकांड में कन्वर्ट हो जाते हैं। ऐसे ही जो जंगल में भी स्वतः अग्निकांड कभी-कभी अधिक गर्मी के कारण होने लगता है, कभी-कभी आकाश से बिजली गिरने के कारण भी होता है। जंगल पे बिजली गिरती है वहां पे आग लग जाती है, घास में आग लग जाती है टेम्परेचर बढ़ने के कारण, ठीक है। लेकिन ज्यादातर केस में जो जंगलों में आग लगती है वो मनुष्य की लापरवाही के कारण लगती है। पिकनिक करने के लिए जाते हैं, आग वाग लगाते हैं और ऐसे ही छोड़ के आ जाते हैं उसको। धीरे धीरे आग इधर उधर पकड़ लेती है, घास में लगती है, घास से पेड़ पौधों में लगती है और पूरी की पूरी जंगल का जंगल पूरा खत्म हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें अपने को याद रखनी चाहिए। अच्छा, <clears throat> त्योहारों पे आतिशबाजी करते हैं, तो आतिशबाजी करते टाइम जब हम पटाखों को जलाते हैं तो एक आकस्मिक अपक्रिया होने से ऊष्मा, प्रकाश और ध्वनि, तीन चीजें यहाँ पे पैदा होती हैं, ठीक है। और जो आपका जो अपक्रिया होती है उसमें गैस एक बनती है, वो भी बड़ी मात्रा में निकलती है। और इस प्रकार की जो अपक्रिया होती है उसको हम क्या बोलते हैं, विस्फोट बोलते हैं, एक्सप्लोजन, ठीक है। और ये एक्सप्लोजन पटाखे पर दाव डालने के कारण भी हो सकता है। मतलब जनरली कहते हैं कि जो पटाखे हैं उनको इकट्ठा करके पॉकेट में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि पॉकेट में क्या आता है, फ्रिक्शन, फ्रिक्शन होता है। जैसे हम एक साथ हमने रखे हैं और हम चल रहे हैं तो चलने के कारण उनमें फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन के कारण हीट बन जाती है। या इनको किसी बड़ी चीज से दबा के नहीं रखना चाहिए, क्योंकि प्रेशर के कारण भी इनमें विस्फोट हो सकता है। इसलिए ये सारी चीजें अपने को याद रखनी चाहिए। अब यहाँ मैं बिल्कुल भी ये सीधे सीधे शब्दों में आप एग्जाम निकालना, एग्जाम आसान होते हो या एसएससी के या रेलवे के आसान हो, आसान एग्जाम निकालने अच्छा खासा हार्डवर्क आपको करना होता है। इसलिए प्लीज आप पूरा का पूरा एनसीईआरटी को पढ़ें, एक एक चीज एनसीईआरटी को पढ़ें। लास्ट ईयर क्लास एट के पहले चैप्टर से मैंने आपको बताया था कि 11-12 क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। हो सकता है कि आपका ये वाला जो चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ अगले एग्जाम में उससे भी आपको आठ क्वेश्चन मिल जाए, कोई गारंटी नहीं है इस चीज की, ठीक है। और ऐसा अगर होता है इंपॉर्टेंट चैप्टर, इंपॉर्टेंट चैप्टर यार, तो देखिए अब जो ज्वाला होती है हमारी, दहन के समय जो पदार्थ वाष्पित होता है, ठीक है, बेज्वाला का निर्माण करते हैं। जैसे आप यहाँ पे, तो इसमें क्या होता है, जो मोम होता है इसका वैक्स दहन के समय बाष्पित होकर ज्वाला का निर्माण ये करते हैं। मिट्टी का तेल हो गया या आपके, आपका मोमबत्ती हो गई, ठीक है। ऐसे ही आपका जो लकड़ी का कोयला होता है वो वाष्पित नहीं होता है, कोई ज्वाला नहीं देता, उसमें ज्वाला नहीं देता, कोयल, कोयला नॉर्मल तरीके से जलता है, वो केवल ज्यादातर हीट देता है, वो लाइट कम देता है, ठीक है। अब देखिए ज्वाला की संरचना की अगर हम बात करते हैं तो इसमें एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट यहाँ पे बताया गया है करके, क्रियाकलाप है, एक्टिविटी है। इसमें क्या होता है कि अगर हम एक तांबे का वायर ली, तार लिया हमने यहाँ पे, इस तार को हम कुछ देर तक ज्वाला में पकड़ के रखते हैं, ठीक है, मोमबत्ती के पास में, तो इसमें जो तार का वो भाग जो ज्वाला के कुछ बाहर है, ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये बिल्कुल लाल रंग का हो जाता है। इससे हमें क्या पता चलता है कि ज्वाला का जो अदीप्त क्षेत्र है उसका टेम्परेचर बहुत अधिक होता है। अदीप्त क्षेत्र को हम बोलते हैं नॉन ल्यूमिनस। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, नॉन ल्यूमिनस, कि इनमें से मोमबत्ती का कौन सा क्षेत्र सबसे, उसका टेम्परेचर सबसे अधिक होता है, तो वो कौन सा होता है, नॉन, नॉन ल्यूमिनस एरिया जो उसका होता है वो सबसे ज्यादा आपका गर्म होता है, ठीक है। तो यहाँ से इसको बोलते हैं नॉन ल्यूमिनस जोन, ये सबसे अधिक गर्म होता है, ठीक है। अब अलग-अलग इसके भाग होते हैं, जैसे अगर हम मोमबत्ती की यहाँ पे ज्वाला की बात करते हैं तो इनके अलग-अलग भाग होते हैं, अलग-अलग इनके कलर होते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे बात करते हैं इसकी ज्वाला के बिल्कुल अंदर की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये सबसे कम गर्म होता है, ठीक है। उसके बाद फिर ये यहाँ वाला जो पोर्शन होता है आपका, ये और ज्यादा आपको कम गर्म मिलेगा, ठीक है। लेकिन सबसे गर्म भाग उन, इसका कौन सा होगा, ये वाला भाग सबसे गर्म होगा। और अगर इनके कलर की बात करते हो तो ये जो सबसे गर्म भाग होता है, ये, आ, जो, ये जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, जैसे बताया गया बिना जली मोमबत्ती का सबसे आंतरिक क्षेत्र होता है, ये कैसा होता है, काला होता है, ठीक है। और इसका जो आंशिक दहन वाला जो हिस्सा होता है ये वाला, इसको बोलते हैं हम मध्य भाग, जो सबसे आपका कम गर्म होता है, कलर क्या होता है इसका, पीला होता है। फिर आपका जो सबसे बाहर वाला इसका हिस्सा होता है उसका कलर कैसा होता है, नीला होता है, पूर्ण दहन वाला बाह्य क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। तो ये तीन जोन इसके प्रमुख होते हैं। तो सबसे गर्म भाग होता है, एक कम गर्म भाग होता है और एक सबसे कम गर्म भाग होता है। ये तीन इसके अलग-अलग जोन इसमें पाए जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे अगर हम इनको इंग्लिश में बात करते हैं तो इसको हम क्या बोलेंगे, पूर्ण दहन का बाह्य क्षेत्र, मतलब outer zone of complete combustion, outer zone of complete combustion, ठीक है। और इसका कलर क्या होता है, ब्लू कलर का ये होता है, और सबसे गर्म यही भाग होता है। दूसरा होता है आंशिक दहन वाला मध्य भाग, मतलब middle zone of partial combustion, middle zone of partial combustion. ऐसा ही जो आपका सबसे अंदर वाला भाग होता है इसको बोलते हैं inner most zone of unburnt wax vapours, ठीक है। और ये सबसे कम गर्म होता है। आंशिक दहन वाला मध्य भाग जो होता है थोड़ा कम गर्म होता है मतलब सबसे कम नहीं होता है, थोड़ा सा ज़्यादा होता है। मतलब इस तरीके से आप अगर देखो कि ये ज्वाला है तो ज्वाला में सबसे अंदर वाला जो क्षेत्र है, वो आपका सबसे कम गर्म होगा। ये मध्य वाला क्षेत्र है, ये थोड़ा सा ज़्यादा गर्म होगा और बाहर वाला जो एरिया है, ये सबसे ज़्यादा गर्म होगा। ठीक है, इस तरीके से होता है। अब देखिए, अब हम बात करेंगे यहाँ पे फ्यूल की, ईंधन की। ईंधन, देखो, ये तो बताने की ज़रूरत नहीं, ईंधन क्या है? जैसे आपका ऊष्मा ऊर्जा के जो प्रमुख स्रोत होते हैं, लकड़ी, काष्ठ, कोयला, पेट्रोल, मिट्टी का तेल, ये सारे क्या है? ईंधन है। ईंधन। अच्छा ईंधन क्या होता है? अच्छा ईंधन वो होता है जो सहज उपलब्ध हो जाता है, सस्ता होता है, वायु में सामान्य दर से सुगमतापूर्वक जलता है और अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करता है। इसके अलावा जलने के उपरांत कोई अवांछनीय पदार्थ नहीं छोड़ता है। ये उसके अच्छे ईंधन के प्रॉपर्टी है। लेकिन यार आइडियल तो कोई भी चीज़ नहीं होती है, ठीक है? इसलिए आदर्श ईंधन कोई ऐसा नहीं है जो एकदम आइडियल हो, ऐसा कोई भी ईंधन आज की डेट तक नहीं है, ठीक है? अब देखिए, इसके बाद एक आती है फ्यूल एफिशिएंसी या ईंधन दक्षता। तो अलग अलग ईंधन की अलग अलग दक्षता होती है। जैसे अगर गोबर के गोबर के जो उपले होते हैं उनको जलाओ, कोयले को जलाओ, या फिर आप एलपीजी को जलाओगे तो पानी की आ, आ, इनको जलाकर पानी की एक सुनिश्चित मात्रा को अगर आप उबोल उबालोगे तो इनमें से आप किस कौन सी ईंधन को चुनोगे? मतलब ये एक क्रियाकलाप यहाँ पे बताया है। तो देखिए इसमें क्या रहता है कि जो ईंधन, देखिए क्या ईंधन बराबर मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करते हैं? जैसे अगर आप गोबर के उपले को जलाओगे, कोयले को जलाओगे या एलपीजी को जलाओगे, तो जो पानी गर्म कर रहे हो, उबालने की कोशिश कर रहे हो, तो इनमें से सबसे जल्दी कौन सा ईंधन से आप इसको उबालोगे? ठीक है, तो ये जो इसी चीज से डिसाइड होती है इसकी फ्यूल की इफिशियंसी। तो जैसे किसी ईंधन के एक किलोग्राम के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मीय ऊर्जा की मात्रा को उसका ऊष्मीय मान कहते हैं। इसको बोलते हैं इंग्लिश में कैलोरीफिक, कैलोरीफिक वैल्यू। ठीक है, ये ऊष्मीय मान इसका कहलाता है। और ईंधन का जो ऊष्मीय मान होता है, इसकी यूनिट क्या होती है? किलो जूल प्रति किलोग्राम, किलो जूल पर केजी। ठीक है, ये याद बिल्कुल रखें, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछा जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे कुछ ईंधन दिए हुए हैं। अच्छा, इसी आ, आ, जो कैलोरीफिक वैल्यू है, इसी से डिसाइड होता है कि जिसकी जितनी ज्यादा कैलोरीफिक वैल्यू होगी वो उतनी जल्दी उस पर्टिकुलर चीज को, जैसे अगर हम पानी को उबाल रहे हैं तो वो सबसे जल्दी उसको उबाल के देगा। ठीक है, अब जैसे आपके गोबर के उपले हैं, इसका 6000 से 8000 तक ऊष्मीय मान होता है। लकड़ी का 17000 से 22000 तक होता है। मतलब आप गोबर के उपले से अगर पानी को उबालेंगे तो देर लगेगी, लेकिन अगर आप लकड़ी के लकड़ी जला के उबालेंगे तो जल्दी हो जाएगा। कोयला को जलाओगे तो और जल्दी हो जाएगा, पेट्रोल से जलाओगे और जल्दी होगा, मिट्टी का तेल, डीजल, देखिए इनकी तीनों की क्या होती है, सेम होती है। ऐसी मैथेन, सीएनजी और एलपीजी। सीएनजी होती है आपकी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, एलपीजी होती है आपकी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, घरों में सिलेंडर्स में यूज करते हैं। सीएनजी का यूज कहाँ करते हैं? दिल्ली जैसी जगह है, वहाँ पर आजकल जो वाहन होते हैं उनमें सीएनजी का ही यूज करते हैं, क्योंकि सबसे कम पॉल्यूशन इससे होता है। ऐसे ही आपकी बायोगैस होती है, बायोगैस या जैव गैस इसको बोलते हैं, पैंतीस हजार से चालीस हजार होती है। हाइड्रोजन, ये सबसे ज्यादा हाइड्रोजन का दहन जो होता है ये सबसे ज्यादा होता है। ये आपका जो सन होता है, उसके अंदर हाइड्रोजन का ही दहन होता है। ठीक है? इसके कारण यहाँ पे आप सोच सकते हैं कि हाइड्रोजन का दहन करके कितनी कैलोरिफिक वैल्यूज़ हमको मिल रही है, सबसे ज़्यादा ये होता है। तो ये आप अगर इसको याद कर लें किस तरीके से गोबर के उपले होते हैं तो सबसे कम होगा, लकड़ी है तो उससे ज़्यादा होगा, कोयला का ज़्यादा है, पेट्रोल मिट्टी का तेल, डीजल का सेम होता है। इनकी वैल्यूज़ नहीं पूछी जा सकती है आपसे, लेकिन ये ज़रूर पूछा जा सकता है कि इनके जो ऊष्मीय मान है या किसी तरीके से ऐसा क्वेश्चन पूछ लें आपसे कि मुझे पानी उबालना है तो मैं इनमें से किसको प्रेफर करूँगा ताकि जल्दी से जल्दी मेरा पानी उबल जाए। तो एक ऑप्शन होगा गोबर के उपले, एक ऑप्शन होगा मिट्टी का तेल, एक ऑप्शन होगा एलपीजी, एक, एक ऑप्शन होगा बायोगैस। इस तरीके से क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। इसलिए आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि किसकी कम होती है, किसकी वैल्यू ज़्यादा होती है। सिंपल सी बात है। ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब हम फ्यूल्स को जलाते हैं तो उनसे कुछ हानिकारक उत्पाद प्राप्त होते हैं। वो हानिकारक उत्पाद कौन कौन से होते हैं? जैसे अगर आप लकड़ी, कोयला और पेट्रोल, जैसे कार्बन ईंधन को बिना जले, मतलब ये मतलब लकड़ी, कोयले और पेट्रोल जैसे कार्बन ईंधन बिना जले कार्बन के कण छोड़ते हैं। ये सूक्ष्म कण खतरनाक प्रदूषक होते हैं जो दमा जैसे श्वास रोग उत्पन्न करते हैं। ठीक है, और देखिए जो दमा होता है इसको क्या बोलते हैं? अस्थमा बोलते हैं इंग्लिश में, अस्थमा। ठीक है, ऐसे ही इन ईंधन का अपूर्ण दहन अगर अपन करते हैं तो कार्बन मोनो मोनोऑक्साइड गैस देता है जो अत्यंत विषैली गैस है। ठीक है, और बंद कमरे में कोयला जलाना खतरनाक होता है तो खैर सबको ही पता होगा। जो उत्पन्न कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है कमरे में सो रहे व्यक्तियों की, उससे मृत्यु भी हो सकती है। इसलिए कभी भी कोयला जला के कई बार लोग क्या होता है, कमरे को बंद करते हैं सर्दियों में, कोयला जला देते हैं और सो जाते हैं, तो कई बार सुबह उठते ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये कभी भी नहीं करना चाहिए क्योंकि कार्बन डाउन कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत ही ज्यादा खतरनाक गैस होती है। ठीक है, <clears throat> इसके अलावा अधिकांश ईंधनों के दहन से पर्यावरण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है जो आज ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनती जा रही है। ठीक है, तो ये एक नुकसान होता है। इसके अलावा कोयला और डीजल जो होता है इसके दहन से सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलती है। ठीक है, और अत्यंत दम घोंटू और संक्षारक गैस ये होती है। ठीक है, और देखिए जो आपका दम घोंटू का मतलब क्या हुआ, जो सफोकेशन ज्यादा करता है। ठीक है, संक्षारक मतलब क्या होता है, कोरोसिव, कोरोसिव गैसें होती है। ऐसे ही आपका पेट्रोल जो इंजन होते हैं नाइट्रोजन गैसीय ऑक्साइड छोड़ते हैं, सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड वर्षा के जल में घुल जाते हैं और अम्ल बनाते हैं, ऐसी वर्षा अम्ल वर्षा कहलाती है। तो अम्लीय वर्षा के लिए क्या क्या है आपका, सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड। ठीक है, तो ये सब चीजें इतने सारे आपके इन ईंधन को जलाने के नुकसान, इसलिए इनका उपयोग कम से कम हमें करना चाहिए। ठीक है, जैसे आपको पता होना चाहिए कि आप जो ताजमहल है, ताजमहल किस गैस के कारण उसके अंदर एक पीली परत जमती जा रही है ताजमहल के ऊपर, उसका जो संगमरमर है, मार्बल है, उसके ऊपर एक पीली परत जमती जा रही है। इसका आप मुझे कमेंट करके आंसर बताएँ।
इसके अलावा आजकल क्या होने लगा है कि जो मोटर वाहन है उनमें ईंधन के रूप में डीजल और पेट्रोल के स्थान पे अब सीएनजी, इसको संपीड़ित प्राकृतिक गैस, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस बोलते हैं, ठीक है। तो इसका उपयोग आजकल हम करने लगे हैं क्योंकि इससे सबसे ज्यादा कम पॉल्यूशन होता है और ये सीएनजी सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स का उत्पादन सबसे कम मात्रा में करती है, ठीक है। तो आज की डेट तक अगर देखा जाए तो सीएनजी ही सबसे बेस्ट है हमारे डेली यूजेस के लिए। ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री में ज्यादातर यूज हो रहा है। बड़े बड़े शहर जो हैं जैसे दिल्ली है, दिल्ली में पॉल्यूशन बहुत है, फॉग के बारे में आपने सुना ही होगा, ठीक है। तो दिल्ली में इस तरीके की चीजें और जो कुछ बड़े शहर हैं वहां पर इस तरीके की चीजें स्टार्ट हो चुकी हैं और धीरे धीरे आगे भी आएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये था आपका पूरा टेम्परे-, पूरा चैप्टर और जल्दी कोशिश करूंगा नेक्स्ट चैप्टर लाने की। Thank you.